अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे DELED admission दो हज़ार तेईस लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है तेरह जून दो हज़ार तेईस की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की breaking news. DElEd admission दो हज़ार तेईस लेटेस्ट अपडेट को देखेंगे। देखिए, सबसे पहले आपको लास्ट डेट पता होना चाहिए कि किस दिन तक आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा जो ऑनलाइन पंजीकरण प्रारंभ होने की तिथि थी दो तारीख से ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है, लेकिन जो लास्ट डेट है दोस्तों वो हमारी सत्ताईस तारीख है। सत्ताईस जून के बाद आप लोग ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। देखिए, लास्ट में सर्वर डाउन हो जाता है, सर्वर की समस्या होती है। अगर आप लोग आवेदन करना चाहते हैं तो तुरंत के तुरंत आवेदन कर लीजिए, बेहतर होगा, ठीक है। ये लास्ट डेट है। फीस कितनी लग रही है ऑनलाइन आवेदन में, आपको कितना पैसा देना पड़ेगा? जो बच्चे जनरल कैटेगरी या ओ बी सी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं उनको सात सौ रुपये देना है। जो बच्चे एस सी या एस टी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं उनको पाँच सौ रुपये देना है। जो बच्चे विकलांग श्रेणी के अंतर्गत आते हैं उनको दो सौ रुपये देना पड़ेगा। अब दोस्तों, कॉलेज की फीस क्या होगी? जब आप लोग एडमिशन लेने जाएंगे तब आपको क्या फीस पे करनी पड़ेगी? देखिए, अगर आप लोग प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहेंगे तो आपको एक साल का इकतालीस हजार रुपये देना पड़ता है, ठीक है। लेकिन एडमिशन से पहले एक बार कॉलेज से आप संपर्क कर लीजिएगा कि कॉलेज वाले कहीं ज़्यादा की डिमांड तो नहीं करेंगे, जैसे प्रैक्टिकल फीस, ये सब पूरा चीज़ क्लियर कर लीजिएगा कि आपको क्लासेस करना होगा नहीं करना होगा। कुछ ऐसे कॉलेज होते हैं जहाँ पर आप एक भी दिन क्लास नहीं करेंगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे कॉलेज भी हैं जहाँ पर आप क्लास नहीं करेंगे तो आपको फाइन के रूप में कुछ रुपए देना पड़ेगा, ठीक है। तो एडमिशन से पहले ये बात आप कॉलेज से कंफर्म करेंगे। दूसरी बात, अगर आप लोग को सरकारी कॉलेज मिलता है, सरकारी, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज अगर आपको मिलता है तब आपको एक साल का दस हजार दो सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। आप अंदाजा लगा सकते हैं इकतालीस हजार प्राइवेट कॉलेज का एक साल का है, सरकारी का मात्र दस हजार दो सौ, मतलब चार गुना कम फीस है। और दो साल में आप बीस हजार चार सौ रुपये में आपका DELED कंप्लीट हो जाएगा अगर आपको सरकारी कॉलेज मिलता है। उसके ऊपर से आपको स्कॉलरशिप भी मिल जाती है, किस्मत अच्छी रही तो। देखिए, स्कॉलरशिप का सिंपल सा फंडा है, जिसकी किस्मत अच्छी उसी को मिलता है, ठीक है। तो ये बात हो गई, ठीक है। रजिस्ट्रेशन यूपी DELED दो हज़ार तेईस, जब आप लोग ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो आपसे आपका नाम पूछा जाएगा, आपके पिताजी का नाम, माताजी का नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है। अगर दोस्तों आप लोग की एज अट्ठारह साल से कम होगी तो जब आप डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे ना, जब यहाँ पर नेक्स्ट वाला ऑप्शन सबमिट करेंगे तो आप आगे प्रोसेस होगा ही नहीं, ठीक है। उसके बाद कैटेगरी आपकी क्या है, सब कैटेगरी क्या है, जेंडर क्या है, मेल या फीमेल, ये ईमेल आईडी, आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर वही डालना है जो आपका भाई कम से कम दो तीन महीने तक लगातार वर्क करे। नहीं तो कभी कभी बच्चे वो मोबाइल नंबर डाल देते हैं दोस्तों का, या मोबाइल में रिचार्ज खत्म हो जा रहा है या कुछ भी हो रहा है, इसको ध्यान देंगे। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर वही वाला जो इस समय करंटली वर्किंग हो।
ठीक है, तो ये गलती नहीं करेंगे, ठीक है, ईमेल आईडी मोबाइल नंबर में। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है ग्रेजुएशन। जी हाँ दोस्तों, क्वालिफिकेशन यहाँ पर मिनिमम आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। कुछ बच्चों के मन में सवाल था कि क्या सर हम ट्वेल्थ पास हो गए, क्या हम आवेदन कर सकते हैं? नहीं, अगर आपसे पहले ही पेज पर ये ग्रेजुएशन का नंबर मांगा जाता है, अगर आपने ग्रेजुएशन किया ही नहीं है तब आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर ही नहीं पाएंगे। डिप्लोमा से भी काम नहीं चलता, जैसे पॉलिटेक्निक वाले बच्चे हो गए, ठीक है। ग्रेजुएशन आपको बोर्ड या यूनिवर्सिटी सिलेक्ट कर लेना है, कॉलेज का नाम क्या था आपका, पासिंग ईयर दो हज़ार तेईस है, बाईस इक्कीस जो भी है, रोल नंबर या एनरोलमेंट नंबर यहाँ पर डालना है, मार्कशीट नंबर जो आपका होगा, ठीक है। अगर आपका ओरिजिनल मार्कशीट नहीं है तो आप एन ए से भी काम चला सकते हैं, अगर मार्कशीट नंबर आपके पास नहीं है। टोटल नंबर कितने का पेपर हुआ था और कितने नंबर मान लेते हैं, छह सौ का था, पाँच सौ नंबर स्कोर किया, जो भी था, और परसेंटेज अपने आप यहाँ पर कैलकुलेट हो जाएगा। जो बच्चे जनरल कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं पचास परसेंट से अगर कम होगा तो हो सकता है उनका ना ले। ओ बी सी में पैंतालीस, ठीक है, एस सी में पैंतालीस, एस टी में पैंतालीस। चेक करिएगा, देखिए दोस्तों यहाँ पर आप लोग चेक करके खुद देख लीजिए, होगा तो ठीक है, नहीं होगा कोई बात नहीं। हमने कमेंट बॉक्स में आप लोगों के लिए लिंक भी दे दिया प्रॉपर, जहां से आप लोग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन सीधा कर पाएंगे। जो ये पेज है यहाँ तक आप पहुंचेंगे और आप लोग खुद से प्रयास करेंगे, ठीक है। कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, एक बार आप लोग खुद से देख लीजिए, मोबाइल सबके पास आजकल स्मार्टफोन है, ठीक है, तो एक बार करके इसको चेक कर लीजिएगा, अगर आपका हो जाता है तो बहुत ही बेहतर है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट रहेगा। कितना फीस लग रहा है, क्या क्या लग रहा है, ये सब कुछ हमने आपको बता दिया, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं जो विज्ञप्ति जारी की गई थी पी एन पी की तरफ से, जो इस साल DELED में एडमिशन लिया जा रहा है, उसकी सूचना यहाँ पर हमें दी गई थी। तो ये सब बातें होती हैं। देखिए छोटी छोटी आप लोग गलती करते हैं, उसके बाद आपका फॉर्म रिजेक्ट होता है। एक और बड़ी बात आपको बता दें, जो छोटी सी बात कही है बड़ी कही है, जब आप लोग ग्रेजुएशन या किसी भी हाई स्कूल का या ट्वेल्थ का नंबर भरेंगे, अगर आपने दोस्त एक भी नंबर ज़्यादा डाल दिया तो अब आपके लिए समस्या खड़ी हो जाएगी। मान लेते हैं दोस्तों आप हाई स्कूल में छह सौ में से चार सौ नंबर प्राप्त कर रहे हैं, गलती से अगर आपने चार सौ एक डाल दिया तो बहुत बड़ी दिक्कत में आप फंसेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपका एडमिशन होगा नहीं, देखिए फिर काउंसलिंग के आधार पर नहीं होगा, डायरेक्ट एडमिशन हो जाता है, लेकिन ये गलती करना ही क्यों। और सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि जब आप लोग दोस्तों ये DELED का फॉर्म भरेंगे ना, तो इसमें संशोधन का कोई अवसर आपको नहीं मिलेगा। मतलब जो ये फॉर्म भर रहे हैं ये फाइनल फॉर्म है। देखिए बहुत से ऐसे फॉर्म आते हैं जिसमें पहले आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर लेते हैं, पेमेंट वेमेंट सब कर लेते हैं, उसके एक हफ्ते के बाद संशोधन का मौका मिलता है। लेकिन दोस्तों यूपी DELED admission दो हज़ार तेईस में ऐसा कोई मौका आपको नहीं दिया जाएगा। एक बात और आपको बता दें, हमारा जो बीएड एंट्रेंस एग्जाम का पेपर होने वाला है, एंट्रेंस एग्जाम का पेपर है, वो पंद्रह तारीख को होगा, पंद्रह जून को। उसका दोस्तों जो एडमिट कार्ड अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमने कमेंट बॉक्स में आप लोगों के लिए लिंक दिया है। वीडियो के अंत में आपको ये भी बता देंगे स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं।
ठीक है, DELED के साथ हम बीएड की भी सारी जानकारी आपके सामने रखेंगे। देखिए अब ये आप पर है कि आपको DELED में एडमिशन लेना है कि बीएड करना है। ठीक है, सभी बच्चों की चॉइस अपनी अलग अलग होती है। देखिए एक बात क्लियर कर दे आपको, अगर आपके मन में थोड़ी सी भी कंफ्यूजन है कि यार हमें DELED करना चाहिए या बीएड करना चाहिए, सिंपल सी बात है। देखिए अगर आप लोग प्राइमरी के टीचर बनना चाहते हैं क्लास वन टू फाइव या सिक्स टू एट तक, जूनियर तक के, तब दोस्तों आपके लिए DELED बेस्ट है। ठीक है, आंख बंद करके आप DELED में एडमिशन लीजिए। अगर आपके भाई चॉइस है कि नहीं नाइन से भी ऊपर क्लास में हमको एडमिशन मतलब नौकरी चाहिए, तब आप बीएड कर सकते हैं। एक और दोस्तों फैसला सुप्रीम कोर्ट का भी जुलाई में आएगा। जी हाँ दोस्तों, उम्मीद करेंगे बीस जुलाई से पहले सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने वाला है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बीएड के छात्रों को मौका दिया जाएगा या नहीं। अगर दोस्तों बीएड के छात्रों को आने वाले समय में मौका मिलता रहेगा तब तो बीएड करना एक बेहतर विकल्प है, लेकिन DELED में परसेंटेज आपकी अच्छी बन जाती है। लेकिन हाँ, DELED में फेल होने के भी चांसेस हो जाते हैं पेपर में, जो कि बीएड में नहीं होता। तो देख लीजिएगा कि आप लोग को क्या करना है, कैसे करना है। ठीक है, थोड़ा सा दिमाग लगा के काम करना है, कोई गलती आपसे ना होने पाए। गवर्नमेंट कॉलेज की Cut-Off दोस्तों क्या आ जाएगी, general, E W S, O B C, S C, S T, physical handicap, जो भी दोस्तों अपडेट आएगी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल ये मान के चलिएगा इस बार अगर आवेदन कम होता है तो गवर्नमेंट कॉलेज जनरल में भी दो सौ दस प्लस में मिल सकता है। देखिए सिंपल सी बात है कि कितने बच्चे आवेदन करते हैं ये डिपेंड करेगा। अगर दो लाख से ज्यादा बच्चे आवेदन कर देंगे तो ये दो सौ जो दो सौ दस की बात हो रही है दो सौ चालीस प्लस Cut-Off चली जाएगी। अगर एक लाख समथिंग बच्चे आवेदन करेंगे तो दो लाख तक दो सौ दस में भी हो सकता है कि आपको सरकारी कॉलेज मिल जाए। ई डब्ल्यू एस में दो सौ पर काम बन जाएगा, ओ बी सी में भी दो सौ पर, एस सी में भी दो सौ पर, एस टी में एक सौ अस्सी प्लस और फिजिकल हैंडीकैप में एक सौ सत्तर प्लस। अब देखिए ये हम आंकड़ा कैसे आपके सामने रखना, सब कुछ डिपेंड करेगा कितने बच्चे आवेदन कर रहे हैं। पिछले कुछ सालों से क्या हो रहा है कि आवेदन यहाँ पर कम हो रहा है, लेकिन आपको बता दें अभी बिहार में एक बड़ी शिक्षक भर्ती एक लाख सत्तर हजार पदों पर, ठीक है, एक लाख सत्तर हजार पदों पर वैकेंसी वहां पर देखने को मिल रही है, जिसमें प्राइमरी में तकरीबन तकरीबन अस्सी हजार पद आ रहे हैं। सोचिए प्राइमरी शिक्षक भर्ती में अस्सी हजार पद, बहुत ज्यादा आवेदन करने वाले छात्रों की संख्या पांच से छह लाख होगी। अगर बीएड के छात्रों को बाहर कर दिया गया तो आवेदन करने वाले छात्रों की संख्या हो सकता है तीन से चार लाख ही रहे, तो मतलब हर तीसरे चौथे बच्चे को वहां पर नौकरी मिलेगी। तो देखिए क्या होता है। देखिए एक सवाल और था कि क्या DELED में एंट्रेंस एग्जाम होगा, इसका आंसर है बिल्कुल भी नहीं, एंट्रेंस एग्जाम नहीं होगा। एज लिमिट अट्ठारह साल, योग्यता आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। मोबाइल में आवेदन करने के लिए कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है। चलिए दोस्तों वीडियो के अंत में हमने आपको बताया था कि हम देखेंगे कि बीएड का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन या कंप्यूटर में गूगल ओपन करना है और देखिए सर्च क्या करना है, D E L E D R E S U L T dot C O M. जैसे दोस्तों आपने सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम वेबसाइट के बारे में सुना है, वैसे ही DElEd result dot com website है जहां से आप लोग अपना एडमिट कार्ड, रिजल्ट ये सब बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर पाते हैं। तो जैसे दोस्तों हम इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं U P B Ed entrance exam admit card दो हज़ार तेईस का लिंक दिया गया है। साथ ही अगर आप CTET का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं उसका लिंक यहाँ पर है। फिलहाल हमें बीएड एंट्रेंस एग्जाम का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है तो क्लिक here पर हम क्लिक कर देंगे। और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं admit card download click here, U P B Ed entrance exam result दो हज़ार तेईस लिंक एक्टिवेट सून। हमें एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, यहाँ पर हमने क्लिक किया। अब दोस्तों बुंदेलखंड विश्वविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट एडमिट कार्ड की ओपन हो गई है। तो यहाँ पर हमें अपना सिंपल सा यूजर आईडी और यहाँ पर पासवर्ड डाल के लॉगिन करना है, आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। ठीक है, हमने बिल्कुल आसान तरीके से आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का तरीका बता दिया है। कोई भी दिक्कत होगी तो कमेंट करिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं, स्टे कनेक्टेड। आपका दिन शुभ हो।